Hello students, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम है आकांश आत्रे और आज हम अपना class 10th History का जो आपका chapter नंबर 1 है The Rise Of Nationalism in Europe, आज ये chapter हमारा खत्म हो जाएगा। हाँ, क्योंकि आज इस chapter की लास्ट वीडियो होने वाली है, इसके बाद हम इस chapter को फर्दर प्रोसीड नहीं करेंगे। तो आज ये chapter खत्म हो जाएगा, हम, हम इससे बाद इसका नया chapter शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे बाद में, तब तक के लिए all the best. Nationalism and imperialism, ये तो आज का हमारा लास्ट topic है इस chapter का। आज chapter खत्म हो जाएगा। ये एक दो बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग से ही बहुत बड़ी टर्म है अपने आप में, nationalism and imperialism, जिसको हम आप डिटेल में पढ़ेंगे। हाँ, इस topic से रिलेटेड कुछ जो, जो शॉर्ट नोट्स होते हैं ना, कोई पॉइंट्स आप अगर कोई रीजन के समय उन सभी के आपके काम आ जाएंगे, वो मैंने आपके लिए बनाए हैं और शॉर्ट आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। वीडियो के लिंक जहाँ पर है प्रीवियस वीडियोज़ के, वहीं पर ही इस topic के आपको शॉर्ट नोट्स मिल जाएंगे। वैसे तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप खुद के नोट्स बनाएं, क्योंकि खुद के नोट्स सबसे अच्छे होते हैं और सबसे ज़रूरी होते हैं। जब आप एग्जाम देने जाओगे 10th board का, तब आपके हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा यही काम आएंगे, अगर आप इस हिस्ट्री में अच्छे नंबर लाने चाहते हो। इससे पहले, इस topic से पहले आपके chapter में कुछ एक्टिविटीज़ हैं, आपको खुद से पढ़कर समझ सकते हो। मेन topic जो था इससे पहले वो हमारा था विजुअलाइजिंग the nation, यानी एक राष्ट्र की कल्पना कैसे होनी चाहिए। अगर आपसे कोई सवाल पूछे, अगर आपको कोई मौका दे कि भाई आपसे अगर पूछा जाए कि राष्ट्र की कल्पना आपके विचार में कैसी होनी चाहिए, तो आप उसे क्या जवाब दोगे। पहले तो इस topic के बारे में खुद थोड़ा पढ़ें, यानी खुद थोड़ा सोचें, ठीक है। और जिसमें हमने मेन एक तरीके से पढ़ा था जर्मेनिया फीमेल एलोगेरीज के बारे में, जो पहली थी जर्मेनिया और मरियानी, मरियानी फ्रांस की फीमेल एलोगेरी थी, जर्मेनिया जर्मन की फीमेल एलोगेरी थी। इन दोनों के बारे में दो दो लाइन यहाँ पर दी हुई है आपको, आप उनको जरूर याद रखेंगे, क्योंकि इस आपके जर्मेनिया एंड मरियानी पर एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, जरूर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। जर्मेनिया जो है वो क्राउन ऑफ ओक लीव्स पहनती थी, क्यों? क्योंकि जर्मन में ओक स्टैंड फॉर हीरोइज्म वहाँ पर होता है, इसीलिए वो सर पर एक ओक लीव्स का ताज पहनती थी। तो चलिए इस topic को आप खुद से ही पढ़ सकते हो, नहीं समझ में आता तो वीडियो देख लेना। आज का जो हमारा topic है उसको शुरू करते हैं, nationalism and imperialism, यानी एक तरह से राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद, दोनों ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बड़ी टर्म है। जब हम topic पढ़ेंगे ना तो तभी फील आएगा इन दोनों टर्म से रिलेटेड। तो चलिए शुरू करते हैं। By the last quarter of the nineteen century nationalism no longer retain its the idealistic liberal democratic sentiment. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि 19वीं शताब्दी के एक तकरीबन एक तरह से अंतिम चौथाई हिस्से में जो nationalism था, यानी राष्ट्रवादी भावना थी, no longer retained its idealistic liberal democratic sentiment, वो अपनी एक तरह से आदर्शवादी जो इसकी लिबरल डेमोक्रेटिक स्वभाव था उसको वो रिटेन नहीं रख सका, यानी उसको बरकरार बनाए नहीं रख सका of the first half of the century.
इसका मतलब कि जो सदी के प्रथम भाग में था वो सदी के अपने अंतिम चौथाई भाग में जो लिबरल डेमोक्रेटिक की एक तरह से स्वभाव था वो Nationalism बनाए नहीं रख पाया। इसका मतलब ये है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। But became a narrow creed with limited ends, बल्कि अपने उन्नीसवीं सदी के चौथाई हिस्से में वो एक तरह से narrow creed with limited ends बन गया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो अपने एक तरह से सीमित लक्ष्यों वाला एक तरह से संकीर्ण, आप समझ सकते हो, संकीर्ण सिद्धांत बन गया, यानी कि एक छोटा बहुत ही लिमिटेड, यानी जो Nationalism था वहाँ पर वो लिमिटेड हो गया एक तरह से, आप ऐसे समझ सकते हो। During this period nationalist groups became increasingly intolerant of each other and every and ever ready to go to war. अब होता क्या है ड्यूरिंग this period, यानी अपने जो हमारा ये last quarter of nineteen century है, इस पीरियड के दौरान जो नेशनलिस्ट थे वहाँ पर उनके ग्रुप थे बिकेम इंक्रीजिंगली इनटॉलरेंट। अब एक तरह से फिर एक तरह उपद्रव होने लगे, यानी उनमें जो गुस्से की भावना थी वो अचानक से बढ़ने लगी ऑफ ईच अदर, एक दूसरे के प्रति, and ever ready to go to war, और वे हमेशा एक तरह से तत्पर रहने लगे, यानी रेडी रहने लगे, तैयार रहने लगे जब भी उन्हें युद्ध की संभावना दिखती थी, यानी वे उस समय हमेशा तैयार रहते थे, जब भी युद्ध होगा हम लड़ने के लिए जाएंगे। एक तरह से ऐसी वहाँ पर समय एक तरह से ऐसा विकसित हो गया था, यानी बन गया था। The major European powers the major European powers in turn manipulated the nationalist aspiration, aspirations of the subject peoples in Europe to further their own imperialist aims. अब इसका क्या मतलब है? The major European power, जो कि यूरोपियन एक तरह से बहु ताकतें थी, in turn manipulated national nationalist aspirations of the subject peoples. इसका मतलब है कि उन्होंने अपनी इंपीरियलिस्ट एम्स, यानी एक तरह से साम्राज्यवादी जो उनकी आकांक्षाएं थी उनको पूरा करने के लिए, यूरोपियन ताकतों ने अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए कुछ ऐसे सब्जेक्ट पीपल्स, यानी एक तरह से अधीन लोगों को जो कि नेशनलिस्ट के विरुद्ध थे, उनको अपनी तरफ मैनिपुलेट कर लिया, यानी उन्हें अपनी तरफ मिला लिया नेशनलिस्ट एस्पायरेशंस इन यूरोप। क्यों? क्योंकि जो नेशनलिस्ट एस्पायरेशंस था उनको दबाने के लिए, अपने साम्राज्यवादी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए जो नेशनलिस्ट के खिलाफ थे उन लोगों को अपनी तरफ मैनिपुलेट कर लिया। अब आगे क्या होता है? The most serious source of nationalist tension in Europe after 1871 was the area called the Balkans. यहाँ पर एक आपका एक नया टर्म आई है balkans, जो कि क्वेश्चन आपका यहाँ पर बन सकता है, एक अच्छी टर्म है। Balkans क्या है? The most serious source of nationalist tension in Europe after 1871, यानी कि 1871, यानी कि जो नेशनलिस्ट की जो एक तरह से सबसे ज़्यादा सीरियस सोर्स, यानी एक तरह से सबसे ज़्यादा कठिन या एक तरह से आप समझ सकते हो एक खतरनाक परिस्थिति वहाँ पर बन गई, यानी डेंजर परिस्थिति बन गई एक तरह से। वो कौन से पीरियड, कौन से साल में हुई वहाँ पर? अठारह सौ इकहत्तर में, यानी सबसे ज़्यादा तनावपूर्ण स्थिति पूरे यूरोप में बनी राष्ट्रवाद के कारण। Was the area called the Balkans, जिस रीजन को एक, एक तरह से उन्होंने कहा है balkans के नाम पर, इस रीजन को उन्होंने बताया हुआ है। यानी balkans कौन सा रीजन है जहाँ पर नेशनलिस्ट की जो एक तरह से टेंशन थी वो बहुत ज़्यादा बन गई थी अठारह सौ इकहत्तर में। The Balkans was a region of geographical and ethnic variation comprising modern day. एक ये balkans आपको दोबारा फिर बताया कि कौन सा रीजन है, एक तरह से ज्योग्राफिकल एंड एथनिक वेरिएशन है। ये वो रीजन है जहाँ पर एक तरह से भौगोलिक and ethnic variation, ethnic variation का क्या मतलब होता है? एथनिक वेरिएशन का एक तरह से जातीय, एथनिक का मतलब होता है वहाँ पर जातीय जनजातीय ग्रुप, यानी जैसे इंडिया में हमारे यहाँ पर बहुत सारे कास्ट के ग्रुप रहते हैं, यानी बहुत सारी कास्ट है, डिफरेंट डिफरेंट रिलीजियस है, ग्रुप्स है। सेम इस तरीके से balkans भी इन सभी रीजन्स का कंप्राइजिंग है, यानी इन सभी रीजन्स को इंक्लूड करता है। कंप्राइजिंग मॉडर्न डे रोमानिया, जिसमें कौन कौन से रीजन्स आते हैं? रोमानिया आता है, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia, Serbia and Montenegro, Montenegro, whose inhabitants were broadly known as the Slavs. इन सभी को आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये तो आपको यहाँ पर, हाँ मैं कहूँगा कि आप कुछ तीन चार नाम अच्छे से याद कर ले, जैसे कि रोमानिया, बल्गेरिया और अल्बेनिया, ये तो आप याद ही कर सकते हो, ठीक है। तो इन सभी रीजन्स के जो एक तरह से नागरिक थे, यानी रहने वाले लोग थे, इनहेबिटेंट्स थे, उन सभी को किस नाम से पुकारा जाने लगा? स्लेव्स। उन सभी को स्लेव्स नाम के नाम से पुकारा जाने लगा, जो कि balkans रीजन में आते थे। A large part of the Balkans was under the control of Ottoman Empire. देखिए, इससे पहले हमने कैरेक्टर के बारे में पढ़ा था आपके, कि ये जो मूवी है आपकी, मैं तो chapter को मूवी कहता हूँ क्योंकि हिस्ट्री में स्टोरी होती है। ओटो वॉन बिस्मार्क, ये ओटो वॉन बिस्मार्क और ओटोमन एम्पायर दोनों अलग अलग टर्म है, कभी थोड़े बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए अच्छे से इसको नोटिस करना। A large part of the Balkans was under the control of the Ottoman Empire. जो balkans का एक बहुत बड़ा एक तरह से अधिकतर हिस्सा ओटोमन एम्पायर के अधिकृत आता था, यानी इसके कब्जे में आता था ओटोमन एम्पायर, ठीक है। इसको कंफ्यूज मत करना, एग्जाम में कभी आया कुछ और आप वहाँ पर कुछ और लिख दो। <clears throat> The spread of the ideas of romantic nationalism in Balkans together with the disintegration of Ottoman Empire made this region very explosive. जो कि मैंने आपको बताया अभी, the spread of ideas of romantic nationalism. हमारा chapter में एक chapter में एक topic भी आया था रोमांटिक nationalism, जहाँ पर आपको मैंने ये बताया था कि एक राष्ट्र के यूनिफिकेशन में उसके nationalism का होने के साथ साथ रोमांटिक nationalism भी होना बहुत ज़रूरी है।
ये चीज़ें हमने पढ़ी थी ना। तो उसी विचार को एक तरह से स्प्रेड करने के समय जब वो अपना वहाँ के लोग इस विचारधारा को लोगों के बीच में ला रहे थे in the Balkans Balkans region में, together with the disintegration of the Ottoman Empire made this region. और वे इस, इस विचारधारा को तो सबके सामने ला ही रहे थे, लेकिन साथ साथ ही वे जो ओटोमन एम्पायर है उसका उसका डिसइंटीग्रेशन भी कर रहे थे, यानी उसके भी विभाजित, वो भी विभाजित होता जा रहा था, यानी उसके भी एक तरह से टुकड़े टुकड़े होते जा रहे थे। Made this region very explosive. इन दो कारणों की वजह से जो balkans रीजन है वहाँ पर एक तरह से विस्फोटक परिस्थिति बन गई, एक्सप्लोसिव सिचुएशन वहाँ पर डेवलप हो गई। All through the nineteen century the Ottoman Empire had sought to strengthen itself. अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि all through the nineteen century, पूरे नाइनटीन सेंचुरी यानी उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान, नाइनटीन सेंचुरी के दौरान जो ओटोमन एम्पायर है had sought to strengthen itself, वो अपनी जो ताकतें हैं, अपनी खूबियाँ हैं, उन सभी को एक तरह से स्ट्रेंथन करना चाह रहा था, यानी उनको मजबूत करना चाह रहा था, बढ़ाना चाह रहा था, through modernisation and internal reforms. किन किसके जरिए, यानी वो अपनी ताकतें किन दो चीज़ों के जरिए बढ़ाना चाह रहा था, मॉडर्नाइजेशन के जरिए यानी आधुनिकीकरण करके अपने इलाके में, एंड इंटरनल रिफॉर्म्स और एक तरह से आंतरिक जो सुधार है उनको डेवलप करके, but with very little success, लेकिन उसे इस इन चीज़ों में बड़ी कामयाबी नहीं मिली। यानी कि जो ओटोमन एम्पायर वो अपनी ताकतें बढ़ाना चाह रहा था आधुनिकीकरण करके और इंटरनल रिफॉर्म्स करके, उस इन दो चीज़ों की वजह से भी उसे कोई खास एक तरह से कामयाबी नहीं मिली। अब होता क्या है, one by one its European subject nationalists broke away from its control and declare independence. अब होता क्या है, अब होता क्या कि वन बाय वन जो यूरोपियन एक तरह से राष्ट्रीयताएं थी, राष्ट्रवादी, वो क्या करती है, वो broke away from its control and declared independence. यानी कि इसका यूरोपीय यूरोप में जो ओटोमन एम्पायर था उसके एक तरह से डिसइंटीग्रेशन होने वाला है, यानी यूरोपियन में राष्ट्रीयताएं एक दूसरे यानी यूरोप के चंगुल से निकलकर अपने आप को एक तरीके से इंडिपेंडेंस यानी कि स्वतंत्र घोषित करने लगी। अब आगे क्या होता है, the Balkan peoples based their claims for independence और political rights on nationality and use history to prove that they had been once been independent. अब होता क्या है, जो बल्कान के लोग हैं वो दावा करते हैं अपने स्वतंत्रता और राष्ट्रीय अधिकारों के लिए कि वे भी कभी एक समय में स्वतंत्र तो होते थे, और वे इस चीज़ को किसके जरिए प्रूव करते हैं, वो इस चीज़ को हिस्ट्री यानी इतिहास अपना दिखाकर इस चीज़ को प्रूव करते हैं कि वे भी कभी एक समय में स्वतंत्र थे। तो इन इस चीज़ को सिद्ध कर करके वे अपने जो अपने इंडिपेंडेंस और पॉलिटिकल राइट्स हैं उन सभी के जो आधारों को लेने के लिए दावा करते हैं। आगे क्या होता है, but had subsequently been subject subjugated by foreign powers. लेकिन अब होता क्या है, जो फॉरेन ताकतें थी यानी कि विदेशी ताकतें थी, वो इन सभी की चीज़ों को एक तरह से इन सभी के दावे को खंडित कर देती है, यानी उसे मानने से इनकार कर देती है। Hence the rebellious nationalist in Balkans thought of their struggles as attempts To win back their long lost independence. अब इसके बाद क्या होता है, जो रिबेलियस नेशनलिस्ट थे यानी कि विद्रोही क्रांतिकारी थे in the Balkans, Balkans region से, उन्होंने यह सोचा कि their struggles as attempts to win back their long lost independence, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, वो संघर्ष उनका अपने खोए हुए स्वतंत्रता को पाने के लिए रूप में है। जब वे अपना दावा कर रहे थे अपनी स्वतंत्रता को सिद्ध करने के लिए, पॉलिटिकल राइट्स पाने के लिए, लेकिन फौरन जो ताकतें थी, विदेशी ताकतें थी, उन सभी ने उन इनके दावों को खारिज कर दिया। तो इन लोगों को क्या लगा, जो कि वहाँ के नेशनलिस्ट के लोग थे, उन्होंने उन्हें ऐसा लगा कि जो संघर्ष कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, ये उनका खोया हुआ स्वतंत्रता को पाने के लिए है। अब आगे क्या होता है, as the different Slavic nationalist struggled to define their identity and independence, जैसे कि और स्लाविक नेशनलिस्ट थे वो स्ट्रगल कर रहे थे अपनी आइडेंटिटी, पहचान, इंडिपेंडेंस को पाने के लिए, ठीक वैसे ही the Balkan area became an area of intense conflict. जो वहाँ नेशनलिस्ट लोग थे वो भी अपने रीजन्स को, अपनी स्वतंत्रता को पाने के लिए दावा कर रहे थे। सेम उस तरीके से स्लाविक नेशनलिस्ट जो थे वो भी अपनी आइडेंटिटी, पहचान और स्वतंत्रता को पाने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे। वो बाद में the Balkan area became an area of intense conflict. अब बाद में जो बल्कान रीजन है वो एक तरह से इंटेंस कॉन्फ्लिक्ट का रीजन बन गया, यानी क्षेत्र बन गया। The Balkan states were fiercely jealous of each other. यहाँ इंपॉर्टेंट है, the Balkan states were fiercely jealous of each other and each hoped to gain more territory at the expense of the others. अब होता क्या है, जो बल्कान के स्टेट्स थे वर फायर्सली जेलस, यानी जो राज्य थे एक दूसरे से बहुत ही घृणा करने लगे, यानी चिढ़ने लगे, यानी एक दूसरे के प्रति उनके मन में गुस्से की भावना उजागर होने लगी of each other and each hoped to gain more territory at the expense of the others. और सभी राज्य आपस में चाह रहे थे कि वो जितना ज़्यादा टेरिटरी यानी क्षेत्र अपने कब्जे में ले सके, ले ले एक दूसरे के कीमतों पर, यानी एक दूसरे का जितना भी हिस्सा कब्जा सके कब्जा ले, वो ये सब वहाँ पर चाहने लगे। वहाँ के जो राज्य के लोग थे किस भावना से, जेलेसी की भावना से। Matters were further complicated because the Balkans also became the scene of big power rivalry. अब होता क्या है, बाद में ये जो मामला था, मसला था, वो और भी कॉम्प्लिकेटेड हो गया, यानी और भी सघन हो गया, डेंस हो गया, यानी और परिस्थिति बाद में और बिगड़ने लगी। Because the Balkans also became the scene of big power rivalry, क्योंकि जो बल्कान क्षेत्र था वो भी एक तरह से बहुत बड़ी ताकत का एक तरह से प्रतिस्पर्धा बन गई थी, यानी एक रीजन बन गया था बड़ी ताकतों का। अब आगे क्या होता है, during this period there were intense rivalry among the European power over trade and colonies as well as naval and military might. अब इसी पीरियड के दौरान, यानी इस समय के दौरान, there were intense rivalry among the European powers. जैसे कि आपको मैंने बताया यूरोपियन पावर्स के बीच में एक तरह से बहुत एक तरह से बहुत ही खतरनाक परिस्थिति बन गई थी, राइवलरी होने लगी थी। उसके बाद क्या होता है, ओवर ट्रेड, किन चीज़ों को लेकर, व्यापार को लेकर, and the colonies as well as naval and military might. जो नौसैनिक थे और वहाँ के सैन्य दल था उन सभी को लेकर भी पूरे यूरोप में एक दूसरे के लिए राइवलरी यानी बहुत ही खतरनाक परिस्थिति बन गई। अब आगे क्या होता है, these rivalry rivalries were very evident in the way the Balkan problem unfolded. अब होता क्या है, जिस प्रकार जो बल्कान समस्या है वो आगे बढ़ती है, ठीक उसी समय जो राइवलरीज थी ये खुलकर सामने आने लगी, यानी प्रतिस्पर्धाएं खुलकर सामने आने लगी। Each power, Russia, Germany, England, Austro Hungary was keen on countering the hold of the powers over the Balkans. वो क्या कर रहे थे, जो सभी ताकतें थी रशिया और Germany, England, Austria, Hungary was keen on countering the hold of the powers of others. वो क्या कर रहे थे, वो जो दूसरों के कब्जाए में, दूसरों के अंतर्गत जो ताकतें थी वो उन सभी को किसी भी कीमत पर पाने पाने की कोशिश करने लगे over the Balkans and extending its own control over the area. और उन्होंने अपना जो एरिया था उन सभी की सीमाओं में, यानी कि उन सभी के क्षेत्र को कब्जाने की कोशिश करने लगे, अपना एरिया उनके रीजन में बढ़ाने लगे। आप ऐसे समझ सकते हो। This led to a series of wars in the region and finally the first world war. अब अगर कोई दो ताकतें एक दूसरे के ऊपर कब्जा करने की कोशिश करेगी, अपना रीजन बढ़ाने की कोशिश करेगी, अपना क्षेत्र बढ़ाने की कोशिश करेगी, तो होगा क्या, this led to a series of wars. वहाँ पर एक तरह से युद्ध बन जाएगा, युद्ध की परिस्थिति हो जाएगी, और युद्ध जब शुरू होता है तो कोई नहीं जानता कि ख़त्म कब होएगा। सेम उस तरीके से वहाँ पर एक तरह से final the first world war की सिचुएशन बन गई, यानी फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ। अब आगे क्या होता है, nationalism and aligned with imperialism, यानी कि जो साम्राज्य साम्राज्यवाद था वहाँ पर, वो नेशनलिज्म साम्राज्य साम्राज्यवाद से जुड़कर एक तरह से led Europe to disaster in 1914, यानी कि राष्ट्रवाद साम्राज्यवाद से जुड़कर एक तरह से वहाँ क्या हुआ, महाविपदा की ओर बढ़ने लगा, यानी कि वो पूरे यूरोप को एक तरह से डिजास्टर की ओर ले गया 1914 में। जो नेशनलिस्ट था वो इंपीरियलिज्म को एक तरह से पूरे यूरोप में एक तरह से वहाँ पर डिजास्टर सिचुएशन बन गई। किन दो कारणों की वजह से, नेशनलिस्ट क्या इंपीरियलिज्म के साथ भिड़ंत होने की वजह से। But meanwhile many countries in the world which had been colonized by the European powers in nineteen century began to oppose imperial dominations. अब होता क्या है, मीनवाइल यानी ठीक इसी समय many countries in the world, पूरे बहुत सारे जो कंट्रीज थे यानी देश देश थे which had been colonized by European powers, जिनका यूरोपियन पावर्स के द्वारा उपनिवेशीकरण किया गया था, यानी यूरोपियन पावर्स पर जिन कंट्रीज ने दुष्कर्म किया था उनमें से बहुत सारी countries in the nineteen century began to oppose imperial dominations. उन सभी कंट्रीज ने यूरोप का जो इंपीरियल का मुद्दा था यानी साम्राज्यवाद का मुद्दा था उनका अपोज करना शुरू कर दिया।
The anti imperial movements that developed everywhere were nationalist. और जो साम्राज्य साम्राज्यवादी भावना के विरुद्ध थे वो एक तरह से नेशनलिस्ट की पक्ष ले रहे थे। अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे के विपक्ष में होता है, जैसे कि आप समझ सकते हो कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त और दोस्त का दुश्मन दुश्मन, सेम उस तरीके से जो ये साम्राज्यवादी भावना थी, जो लोग साम्राज्यवादी भावना के विरुद्ध खड़े थे, तो आपका सीधा सीधा उनका आपका मान सकते हो कि जो लोग साम्राज्यवादी भावना के विरुद्ध हैं वो एक तरह से नेशनलिस्ट का फेवर कर रहे हैं, आप इसको ऐसे समझ सकते हो। आगे क्या होता है, in the sense that they all struggled in the sense that they all struggled to form independence nation. और वे जो नेशनलिस्ट का पक्ष ले रहे थे उन्हें ऐसा लग रहा था कि वे अपना संघर्ष कर रहे हैं किस चीज़ को पाने के लिए, तो स्वतंत्र राष्ट्र राज्य पाने के लिए। उन्हें ऐसा लग रहा था कि हम अपना संघर्ष इस कारण कर रहे हैं। And were inspired by a sense of collective national unity. और वो अगर ऐसा कर लेते थे तो वो एक तरह से अपना राष्ट्र को राष्ट्रीय एकीकरण करने में सक्षम हो जाते, नेशनल यूनिफिकेशन बनने में। Forward in confrontation with imperialism, जिसकी एक तरह से जो कि वो लोग इंपीरियलिज्म के विपक्ष में खड़े हुए थे। European ideas of the nationalism were nowhere replicated. अब होता क्या है, जो यूरोपियन आइडियाज थे नेशनलिज्म के वर नोवेयर रेप्लिकेटेड, यानी अब ये आइडिया विचार ये कहीं पर भी दोबारा दोहराए नहीं गए। For people everywhere developed their own specific variety of nationalism. हर जगह जो लोग रहते थे, अलग अलग इलाकों के लोग, उन्होंने अपने खुद के नेशनलिज्म की विचारधाराएं विकसित की अलग अलग शर्तों के दौरान, यानी उन्होंने सभी ने अपनी एक तरह से नई डेफिनेशन नेशनलिस्ट की क्रिएट की, नेशनलिज्म की क्रिएट की अलग अलग क्षेत्रों में। But the idea of the society should be organized into nation states. लेकिन जो ये आइडिया था कि एक सोसाइटी को एक तरह से नेशन स्टेट्स में बनाना चाहिए, ये idea came to be expect accepted as natural and universal. ये आइडिया सभी के द्वारा अपनाया गया एक तरह से नेचुरल एंड यूनिवर्सल आइडिया के तौर पर। नेशनलिज्म की सभी के लिए डेफिनेशन अलग अलग होने लगी, लेकिन जो ये आइडिया था कि एक सोसाइटी को नेशनल नेशन स्टेट बनना चाहिए, ये आइडिया सभी के द्वारा आया अपनाया गया। तो चलिए <clears throat> आज का हमारा जो टॉपिक था आपका ख़त्म हो गया है। इसी के साथ साथ आज का आपका chapter भी ख़त्म हो गया है। मैं कोशिश करूँगा कि इस chapter की पूरी की एक वन शॉट वीडियो बना दूँ। वैसे तो ये chapter आपको मेरी पूरे चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल ही जाएगा। तो बस आप इतना कीजिए कि आपने खुद से इस topic को एक बार पाँच मिनट रिवाइज कर लीजिए, जिससे आपके मन में पूरा बैठ जाए। और हाँ, इसके बाद मुझे कौन सा chapter शुरू करना है, अगर आप चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। वैसे मैं इसके बाद नेशनलिज्म इन इंडिया, जो आपका हिस्ट्री का chapter नंबर थर्ड है फर्स्ट यूनिट का, वो शुरू करूँगा। ठीक है, तो इसको खुद से रिवाइज करते रहिए। मैं मिलूंगा इससे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।